हेलो एवरीवन, बेटा आज हम करेंगे द्विवेदी युग। इसका मतलब क्या है, इसे आने की ज़रूरत ही क्यों पड़ी, और इस युग को इट मीन्स 1950 से लेकर 1975 के जो समय है हिंदी काव्य में, उसे द्विवेदी युग ही क्यों कहा जाता है। तो भारतेंदु युग से द्विवेदी युग में क्या अंतर है, कौन सी इसकी विशेषताएँ हैं। काफ़ी क्वेश्चन हमारे दिमाग में आते हैं अगर हमने भारतेंदु युग पढ़ा हुआ है तो इसके हम क्वेश्चन आंसर को one by one find out कराएँगे। इट मीन्स जब आप सारे इस चीज़ को ध्यान से पढ़ लोगे तो आपका कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा कि एक्चुअली द्विवेदी युग में क्या, किस, किसके कारण इसे कहा जाता था और इसकी क्या विशेषताएं हैं। हमारा क्वेश्चन आता है बनकर, द्विवेदी युगीन काव्य की विशेषताओं की विवेचना कीजिए। उत्तर है, ये किस युग में आया? आधुनिक हिंदी काव्य में। ठीक है, ये अपने दिमाग में जरूर रखना कि ये आधुनिक हिंदी काव्य का एक, एक समय है, ये आधुनिक हिंदी काव्य का एक विषय है। आधुनिक हिंदी साहित्य का दूसरा जो चरण है वो द्विवेदी युग कहलाता है। इट मीन जो पहला चरण वो कौन सा कहलाता था? भारतेंदु युग। तो दूसरा चरण कौन सा हुआ? द्विवेदी युग। इस युग का नाम महावीर प्रसाद द्विवेदी से पड़ा कि उसने बहुत सारी कविताएँ लिखी, काफ़ी एफर्ट्स किए हिंदी को और ज़्यादा परफेक्ट बनाने के लिए। तो उसे इट मीन्स कम से कम अठारह साल अपने डेडिकेटेड किए उसने हिंदी भाषा को प्रफुल्लित बनाने के लिए। इस रीज़न के लिए भी इस युग को द्विवेदी युग से जाना जाता है। आधुनिक हिंदी साहित्य का दूसरा चरण जो है वो द्विवेदी युग माना जाता है और इसका श्रेय जो है महावीर प्रसाद द्विवेदी के को जाता है और इसके समय विधि है 1950 से लेकर 1975 तक। इस काल में भाषा मतलब कौन कौन सी चेंजेस हुई, भारतेंदु युग से यहाँ आकर कौन कौन सी चेंजेस हुई। इस काल में भाषा शुद्धि, अनुशासन, गार्म्य तथा तत्व चिंतन पर जोर दिया गया कि भाषा को और ज़्यादा शुद्ध लिखा जाए और वो सिस्टमेटिकली लिखी जाए। ठीक है, और जिस कारण इसे जागरण सुधार काल भी कहा जाता है। भारतेंदु युग में जो कमियां रह गई थी ना, अब इस युग में वो कमियां को, कमियों को दूर किया गया। भाषा शुद्धि पर ध्यान दिया गया, भाषा के अनुशासन पर ध्यान दिया गया और तत्व चिंतन पर ध्यान दिया गया। फॉर दिस रीजन इसे एक तो द्विवेदी युग से जाना जाता है, दूसरा इसे जागरण सुधार काल भी कहा जाता है। कहते हैं आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी ने सरस्वती नाम की जो संपादन का भार स्वीकार करते हुए हिंदी साहित्य को एक नई दिशा दी।
जो सरस्वती उस समय पत्रिका चलती थी, उनका प्रकाशन होता था, जो एक तरफा मैगजीन थी हिंदी में, ठीक है, तो वो उसका प्रेसिडेंट वो बन गए। तो उसने सारी मतलब किस तरह इसकी सुधाई होनी चाहिए, किस प्रकार लिखना चाहिए, सारी जिम्मेदारी अपने पर ले ली और हिंदी भाषा को एक नया रूप देना शुरू कर दिया। इस युग की सबसे महत्वपूर्ण घटना ये थी कि अब जे खड़ी बोली में जो प्रोस लिखना शुरू हो गए। पहले ब्रज भाषा में लिखे जाते थे, भारतेंदु युग में भी जो भाषा यूज होती थी वो ब्रज भाषा में लिखी जाती थी। अब जे इस बार पहली बार हुआ कि अब जो कवि थे उन्होंने अपनी कविताएं, कहानी, नावल, प्रोज जो भी है, उपन्यास, वो खड़ी बोली में लिखनी शुरू कर दिए, जिसे हम पद भाषा भी कहते हैं या प्रोज भी कहते हैं। उन्होंने रचना का सफलतापूर्वक प्रयोग किया, साथ ही आदर्शवादी राष्ट्रीय और सुधारवादी प्रवृत्तियों को अपनाया। कि तब आपको पता आंदोलन, देश आज़ादी के आंदोलन चल रहे थे, आज़ाद हो चुका था हमारा देश, तो तब वो यही था कि हाँ कि अपने देश को प्यार करो, राष्ट्रीय भावना लेकर आनी चाहिए और कौन कौन सी जो हमारे देश की समस्या है किस प्रकार उसका सुधार होना चाहिए, जैसे किसानों के बारे में, भिखारियों के बारे में, जो विधवा नारी है उनके बारे में बोला गया। आदर्शवादी राष्ट्रीय और सुधारवादी प्रवृत्तियों को अपनाया गया। इस युग के प्रसिद्ध कवियों में जो कवि थे जिन्होंने काफ़ी इसमें महत्वपूर्ण then दी, जो फेमस कवि थे इस युग में, वो कौन कौन थे? अयोध्या सिंह उपाध्याय, मैथिली शरण गुप्त, रामनरेश त्रिपाठी आदि के नाम प्रमुख है और इनके सबसे अग्रणी थे आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी। I hope आपको इसकी इंट्रोडक्शन समझा दी होगी कि द्विवेदी युग की शुरुआत ही क्यों हुई और उसका नाम ये क्यों लिया गया और इसे और किसी नाम से जाना जाता है, किस भाषा का प्रयोग हुआ, कौन से टॉपिक लिए गए, जो उनके प्रवृत्तियाँ थी और कौन कौन से कवि जो फेमस थे। I think चार पांच क्वेश्चन आंसर का आपके ये क्वेश्चनों का आंसर मिल गया होगा। नेक्स्ट है, अब आगे इसकी विशेषताएं। द्विवेदी युगीन काव्य का अध्ययन करने पर हमें इस युग के काव्य की निम्नलिखित विशेषताएं मिलती हैं। राष्ट्रीयता, सामान्य मानवता, नीति और आदर्श, वर्ण विषय का विस्तार, हास्य व्यंग काव्य, भाषा, प्रकृति चित्रण, समाज सुधार की भावना और रूढ़ियों का विरोध करना। ये सारे टॉपिक थे। आप कुछ और भी इंक्लूड कर सकते हो अगर आपने मैथिली शरण गुप्त की जैसे कवियों की कविताएं पढ़ी हुई हैं तो वहाँ से देख कर कि कौन कौन से विषय अपनाए हैं तो आप अपनी तरफ से ऐड कर सकते हैं कि कौन कौन सी विधियाँ अपनाई थी। चलो हम वन बाय वन करते हैं इनके। राष्ट्रीयता, राष्ट्रीयता, पहला टॉपिक हमारा आ जाता पॉइंट राष्ट्रीयता। इस युग में देशभक्ति और देश प्रेम के ऊपर कई कविताएँ लिखी गई। भारत के अतीत पर गर्व करना कि जैसे इंग्लैंड वालों ने, ब्रिटिश वालों ने राज किया था तो लोगों में इन्फीरियरिटी कम्प्लेक्स आ चुका था, हीन भावना आ चुकी थी। तो अब वो अपने जो पुराना कल्चर है, सभ्याचार है, पुराना अतीत है, उस पर बार बार बातें कर रहे थे कि हमारा भारत कितना गौरवमयी थे, तो हमें उस पर मान करना चाहिए, अभिमान होना चाहिए, गर्व होना चाहिए। और जो वर्तमान की स्थिति है, जो हमारी वर्तमान की आर्थिक स्थिति, सामाजिक स्थिति बिगड़ी हुई है, उसे सुधारना चाहिए। और वर्तमान स्थिति पर दुख प्रकट किया गया। स्वदेशी वस्तुओं को अपनाने के लिए कहा गया और विदेशी वस्तुओं का बायकॉट करने के लिए कहा गया। ये उन्होंने अपनी कविताओं, उपन्यास में, कहानी में ऐसे वहाँ पर मैसेज कन्वे किया। नेक्स्ट पॉइंट है सामान्य मानवता। द्विवेदी युग में सामान्य मनुष्य को साहित्य में स्थान मिला। ये नहीं कि बहुत बहुत बड़े लीडर होंगे या बहुत फ्रीडम फाइटर होंगे, एक आम इंसान भी, जैसे किसान है, भिखारी है, अबला नारी है, उसको भी एक विषय वस्तु बनाया गया। द्विवेदी युग का सामान्य मनुष्य का साहित्य में स्थान मिला। आम लोगों के सुख दुख और परिस्थितियों को बड़ी सहजता से वर्णन किया गया। मैथिली शरण गुप्त की जहाँ पर उदाहरण देते हैं कि उसने एक कविता, किसान कविता लिखी थी। सियाराम शरण ने अनाथ नाम की कविताएँ ऐसी लिखी है जहाँ पर उसने आम इंसान के जो दुख तकलीफ है, परिस्थितियां हैं, उनको वर्णन किया है। नेक्स्ट है नीति और आदर्श। द्विवेदी युग का काव्य आदर्शवादी और नीतिपरक है। स्वार्थ त्याग, कर्तव्य पालन करना, आत्मगौरव रखना आदि ऊंचे ऊंचे आदर्श को प्रेरणा दी गई। हरिऔध की जैसी कविता है प्रियावास, ऐसी ही रचना है जो आदर्शों पर आधारित है। के लिए इतिहास में पुराण से भी कहानियों को लिया गया है। नेक्स्ट है वर्ण विषय का विस्तार। द्विवेदी युग में साहित्य के वर्ण विषय, it means describe subject, का अधिक विस्तार हुआ है। जीवन के सभी दृश्यों और चीज़ों पर साहित्य लिखे गए, जैसे मेहंदी हो गया, निंद्रा हो गई, विद्यार्थी, दरिद्र जैसे अनेक विषयों की कविताएँ लिखी गई। नेक्स्ट है हास्य व्यंग काव्य। द्विवेदी युग में हास्य व्यंग it mean satire पे इनडायरेक्ट वे में किसी को उसमें हंसी भी प्रकट होनी और उसे इनडायरेक्ट वे में टॉन्ट भी करना कि हाँ भी तुम ये बात गलत कर रहे हो, ये ऐसे नहीं होना चाहिए, ठीक है। मजाक मजाक में उसे चीज़ को समझाना भी, उसे बोलते सटायर या हास्य व्यंग। काव्य में माध्यम माध्यम से सामाजिक और धार्मिक बुराइयों की निंदा की गई।
साथ ही अपनी संस्कृति छोड़कर जो विदेशी अपनाते हैं, संस्कृति को अपनाते हैं, उसका मजाक उड़ाया गया कि आप अपनी संस्कृति को छोड़कर वेस्टर्न कल्चर क्यों अपना रहे हो। जैसे कि एग्जाम्पल दी है कविता में, बड़क बोला दो भूतकाल की सजिए वर्तमान के साथ, फैशन फेर इंडिया भर के गार्ड बनो ब्रजराज, कि जो हमारा ब्रजराज है वो भी एक गार्ड बन चुका है, क्रिश्चियनिटी की तरह गार्ड बन चुका है। नेक्स्ट, समाज सुधार की भावना, रूढ़ियों का विरोध। द्विवेदी युग में आर्य समाज का सुधारवादी आंदोलन अत्यंत तीव्र और प्रखर हो गया था, कि उस समय जो आर्य समाज का आंदोलन चल रहा था, आपने कभी ना कभी हिस्ट्री में या नाइन टेंथ में आर्य समाज का जो मूवमेंट थी, आंदोलन, वो पढ़ा होगा। तो आर्य समाज का सुधारवादी आंदोलन चल रहा था, तो ये फैक्ट था कि द्विवेदी युगीन काव्य में भी इसका प्रभाव पड़ना ही था। इस युग के काव्य में हमें अछूतों, किसानों, विधवा तथा भिक्षुओं आदि के कई सकर्ण चित्रण अंकित किए गए हैं कि वो भी सुधारवादी चीज़ों को समाज में सुधार करना चाहते थे कविता के द्वारा। नेक्स्ट है प्रकृति चित्रण। प्रकृति वर्ण की दृष्टि से द्विवेदी युग का काव्य अत्यंत समृद्ध है। मैथिली शरण गुप्त हो गया, हरिऔध जी, त्रिपाठी आदि कवियों ने प्रकृति का अपनी कविताओं में चित्रण किया है। जैसे एक एग्जाम्पल दी गई है जहाँ पर कश्मीर सुषमा की कविता का नाम है, उसमें बताया गया है कविता को कैसे, सॉरी, प्रकृति का कैसे चित्रण किया गया है। प्रकृति जहाँ एकांत बैठ निज रूप सवारत, पल पल पलटत बैस क्षणिक शव छिन छिन धारत। अत निष्कर्ष, जो इसका कंक्लूजन है, अत इस निष्कर्ष पर पहुंचा जा सकता है कि द्विवेदी युग में तत्कालीन राजनीतिक, धार्मिक तथा सामाजिक आंदोलनों का तीव्रतम मुखरन हुआ था। भी हर जो विषय को, हर सब्जेक्ट को छुआ गया था। इस युग के काव्य में नवीन जीवन का बोध प्रति आकर्षण किया गया, नए नए विषय लिए गए और व्यक्त हुए। साथ ही इस युग के कवियों ने काव्य शरीर अर्थात भाषा का भी नूतन पुरस्कार किया के नए प्रोज भी लिए, ये नहीं कि अकेली कविता लिखी। आप एक और टॉपिक लिख सकते हो, जैसे गदविदा है कि उन्होंने कहानियाँ, नई कहानी, उपन्यास, निबंध, नाटक, ऐसे और भी जो गद्य में अपनी जो भाषा को अपनाया और ब्रज भाषा को छोड़कर जो है खड़ी बोली में अपनी कविताएं लिखनी शुरू की। I hope आपको ये टॉपिक समझ में आ गया होगा। और लास्ट में फिर मैं ये सारे नोट्स वगैरह आपको शो कर देती हूँ।
बेटा एंड मैं ये कहूँगी प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर किया करो, शेयर करना। अगर और भी किसी टॉपिक में वीडियो चाहें तो कमेंट बॉक्स में लिखना। थैंक्स बेटा।